Canada visitor visa upcoming changes जाना चाहते हैं आप कनाडा? आप आपसे बात कर रहा हूँ, आप कनाडा का विजिट वीज़ा लेना चाहते हैं? आइए बताता हूँ आपको क्या चेंजेस होने वाले हैं। अनुमान लगाते हैं हम हर रोज़, दूर से शोर जब आता है समझ लग जाती है क्या होने वाला है। आज कनाडा में वीज़ों के भगवान वीज़ों के भगवान कनाडा के श्री मार्क मिलर साहब, जो कि वीज़ा के मंत्री हैं, वीज़ा के मंत्री आज जो वीज़ों के भगवान हैं, इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर साहब, वो कुछ नाराज़ लग रहे हैं भारतीयों से। अपनी रीसेंट स्टेटमेंट में उन्होंने बोला है कि हम विज़िट वीज़ा को अब मॉनिटर कर रहे हैं। एक स्टेटमेंट में उन्होंने भारत का नाम लेते हुए बोला कि जो भारत से लोग आते हैं वो विजिटर वीज़ा पर आके गड़बड़ी करते हैं। आज मार्क मिलर साहब ने ये मुद्दा उठाया है विजिटर वीज़ा का। हम एक पुराने समय से काम कर रहे हैं, हमें थोड़ी सी नॉलेज ज़्यादा होती है आपसे, अनुमान लगाते हैं। कनाडा में विजिट वीज़ा दस साल के लिए दिया जाता है। आप बहुत जल्द देखेंगे ये दस साल का विजिट वीज़ा बंद हो जाएगा। अब ये मल्टीपल एंट्री वीज़ा दिया जाता है, ये मल्टीपल एंट्री अब सिंगल एंट्री में कन्वर्ट होने जाएगा। आप बहुत जल्द देखेंगे जैसे यूरोप द्वारा सिंगल एंट्री वीज़ा दिया जाता है, ऐसे ही कनाडा में सिंगल एंट्री वीज़ा शुरू हो जाएगा। जो दस साल का वीज़ा मिलता है, ये वीज़ा तीन महीने छः महीने तक का रह जाएगा। अगर आपने वीज़ा अप्लाई किया हुआ है और आपका वीज़ा लग गया है, इसको वीज़ा ना समझिए, कागज़ का टुकड़ा ही समझिए, क्योंकि ये कोई अनुमति नहीं है कि आप इस वीज़ा से कनाडा में उतर जाएंगे। बहुत सारे लोग चालाक बनते हैं, कोई बोल देता है मुझे किसी को मिलने जाना है, कोई बोल देता है मुझे घूमने जाना है। याद रखिए, आप जिस भी होटल की बुकिंग लगा रहे हैं वो होटल बुकिंग कंफर्म होनी चाहिए। अगर आप कनाडा में होटल बुकिंग पे वीज़ा ले रहे हैं, जब आपने जाना था तो आपने वीज़ा अप्लाई करने के लिए फाइव स्टार होटल दिखा दिया जिसमें पचास हज़ार रुपये का कमरा था एक दिन का।
वीज़ा मिल गया, उसके बाद जब आपने ट्रैवल करना था तो आपने एक dummy admission, dummy hotel booking कर ली पाँच हज़ार रुपये वाली। ऐसा एक व्यक्ति के साथ हुआ, हमारे क्लाइंट के साथ। जब वीज़ा अप्लाई करना था तो उन्होंने पचास हज़ार रुपये एक दिन के होटल के बुक करके फ़ाइल लगा दी। जब उनको ट्रैवल करना था तो उन्होंने पाँच हज़ार रुपये वाला होटल ले लिया। जब इमिग्रेशन ऑफिसर ने एयरपोर्ट पे उनसे पूछताछ करी तो उनके पास इस चीज़ का जवाब नहीं था, तो उनका वीज़ा कैंसिल करके उन्हें डिपोर्ट कर दिया गया। आपको समझदार बनना है। जब आप वीज़ा लेते हैं, वीज़ा एप्लीकेशन में जो आपका पर्पज़ ऑफ विज़िट होता है आपको उसको पूरा करना है। बहुत सारे लोग पैसे दे के एजेंट से स्पॉन्सरशिप लेटर ले लेते हैं। कोई एजेंट नकली बना के दे देता है, कुछ लोग पैसे दे के ख़रीद लेते हैं। याद रखिए, अगर आपने कोई स्पॉन्सर लेटर लगा के वीज़ा लिया हुआ है, जब आप कनाडा में एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे तो आपकी वहां पर तफ्तीश होगी, आपसे पूछा जाएगा उस स्पॉन्सर के बारे में जिसने आपको इनवाइट किया है। आपके उस स्पॉन्सर से फ़ोन पे भी बात की जाएगी, अगर वो जिम्मेदारी उठाएगा तो ही आपको एंट्री दी जाएगी, नहीं तो आपको डिपोर्ट किया जाएगा। जो भी आपकी वीज़ा एप्लीकेशन में कागज़ लग रहा है उसके लिए जिम्मेदार आप खुद होंगे। कोई भी नकली कागज़ पाया जाता है या आपकी कोई शिकायत हो जाती है तो भी आपको एयरपोर्ट से वापस आना पड़ेगा। जितना आसान था कनाडा का विजिट वीज़ा, उतना ही मुश्किल होने वाला है आने वाले दिनों में। फाइलों को एक लंबे समय से होल्ड पे डाला गया था। पिछले चार महीने से रिज़ल्ट नहीं आ रहे थे, अभी रिज़ल्ट आने शुरू हुए हैं। जो नई चीज़ें देखने में मिली हैं वो ये मिली हैं कि अब दस साल के एंट्री का वीज़ा नहीं मिल पा रहा। अब ज़्यादातर यंग लोगों के वीज़ा नामंजूर हो रहे हैं। जिनकी उम्र पैंतीस साल से ऊपर है, ऐसे लोगों को Visa Success रेट हाई हुआ है। जो पति पत्नी इकट्ठे अप्लाई कर रहे हैं उनको वीज़ा मिल रहा है, यंग लोगों के वीज़ा नामंजूर हो रहे हैं। बहुत सारी नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हो रही हैं। पहले फाइल को कोई देखता नहीं था, आपकी फ़ाइल की प्रोसेसिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा होती थी, चिनूक द्वारा। उसमें किसी को भी वीज़ा मिल जाता था, किसी का भी वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता था। आज के दिन जो मेरा अनुमान है, मैनुअल प्रोसेसिंग शुरू हो चुकी है। हर एक एप्लीकेशन को जिसको वीज़ा देना है उसको थॉरली चेक किया जा रहा है।
जहाँ पे कुछ भी कमी नज़र आती है उसको वीज़ा नामंजूर कर दिया जाता है। याद रखिए, अगर आपको वीज़ा देना है कैनेडियन Immigration ने, कैनेडियन सरकार ने, तो आपकी अच्छे से पड़ताल होने वाली है। अगर रिफ्यूज़ करना है तो रिफ्यूज़ वो किसी को भी कर सकते हैं, बट वीज़ा देने के लिए उनको आपकी फ़ाइल के अंदर कुछ ऐसे कागज़ चाहिए, कुछ ऐसा पर्पज़ चाहिए जिससे उनको लगे कि आप ईमानदार हैं और आप वापस आएंगे। यदि आपके घर का कोई बच्चा ऑलरेडी गया हुआ है या आपका कोई रिश्तेदार भाई बहन वहाँ पे है जिसने ऑलरेडी कोई क्राइम किया हुआ है या किसी तरह की कोई वीज़ा की गड़बड़ी करी हुई है और आप उसकी डिटेल डाल रहे हैं, तो ऐसे फैमिली मेम्बर की वजह से भी आपका वीज़ा नामंजूर हो सकता है। होटल बुकिंग पर वीज़ा आने के चांसेस फिर भी ज़्यादा हैं। जो लोग स्पॉन्सर लगा रहे हैं उनके वीज़ा के चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, क्योंकि अक्सर आपको स्पॉन्सर करने वाले लोगों ने पहले बहुत सारे लोगों को स्पॉन्सर किया होता है। मान लीजिए आपको किसी ने बुलाया है और उसने पहले दस बंदों को बुलाया है और लोग वापस नहीं गए, तो आपको वीज़ा मिलने वाला नहीं है। बहुत बड़ी बड़ी चेंजेस होने वाली हैं आने वाले समय में। सो अगर आप भी विजिटर वीज़ा अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो आपकी फ़ाइल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा दस्तावेज लगाइए जिससे एक ऑफिसर को लगे कि आप वापस आएंगे। किसी प्रकार के झूठे कागज़ मत लगाइए, कोई नकली बैंक स्टेटमेंट मत दीजिए, किसी प्रकार का नकली डॉक्यूमेंट देंगे वो आपको बैन कर देंगे, आप सारी ज़िंदगी नहीं जा पाएंगे। आपका वीज़ा नामंजूर हुआ है या आप दोबारा अप्लाई करना चाहते हैं या कोई डाउट है आपको विज़िट वीज़ा से संबंधित, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर अभी व्हाट्सएप करके हमारे साथ अपॉइंटमेंट बना लीजिए, मुझे दफ्तर आके मिलिए, हम आपको बताएंगे कैसे आप विज़िट वीज़ा में कामयाब हो सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी शेयर करिए, कमेंट करिए। धन्यवाद। जय श्री राम।